Hello friends, welcome to MyStudyTime. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU official website की तरफ से एक छोटा सा अपडेट आया है नेम चेंजेस को लेकर। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, जो अपडेट आया है उसके बारे में जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। ये जो अपडेट है IGNOU official website में पब्लिश हुआ था और ये जो डेट है आप देख सकते हैं ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2021। तो यहाँ पर इस पीडीएफ में क्या-क्या लिखा है इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको इस पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा और इसके साथ-साथ इस वीडियो का जो भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो नोटिफिकेशन में लिखा गया है, in contribution of earlier notification number IGNOU Student Evaluation Division Exam 3rd 2020 dated 22nd January 2021. It is further notified that the request of the students for correction in the name, spelling, father's name, guardian's name, address, etc. printed in the statement of marks or grade cards and provisional certificate after completion of the program will also be entertained even though degree certificate has already been issued. तो यहाँ पर लिखा गया है कि जो आपको जो IGNOU की तरफ से जो डिग्री सर्टिफिकेट या फिर जो ग्रेड कार्ड जो भी सर्टिफिकेट मिल चुका है वहाँ पर आपका अगर नेम कुछ गलत लिखा है, कुछ भी स्पेलिंग एरर्स हैं या फिर आपके पेरेंट्स के नेम, गार्डियंस के नेम या फिर एड्रेस में कोई भी एरर है तो उसे आप अब करेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये इशूड किया गया है। तो यहाँ पर उस नेम को चेंज करने के लिए या फिर उस नेम को करेक्शन करने के लिए आपको कुछ फीस देने होंगे। जैसे कि अगर आपका जो सर्टिफिकेट है वो थर्टी फर्स्ट कन्वोकेशन के बाद आया है यानी उसके ऑनवर्ड्स आया है तो आपको पाँच सौ रुपीज़ देने होंगे, फाइव हंड्रेड रुपीज़ देने होंगे। अगर आपका जो कन्वोकेशन के पहले है यानी फर्स्ट कन्वोकेशन से लेकर थर्टीथ कन्वोकेशन तक है तो आपको पंद्रह सौ रुपीज़ पे करने होंगे। ठीक है, यहाँ पर और भी कुछ लिखा गया है जैसे कि however if it is established that there is a mistake in name etcetera on the part of the university, no fees for the for this purpose will be charged from the students. अगर आपके सर्टिफिकेट में यूनिवर्सिटी के नेम यानी कोई भी ऑफिशियल्स की तरफ से मिस्टेक है, यानी जैसे कि IGNOU का स्पेलिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पर आपको कोई भी फीस नहीं लगेगा स्टूडेंट्स की तरफ से, वो अपने आप करेक्ट होके वापस आएगा। ठीक है, बस आपको यहाँ पर जो फॉर्म है करेक्शन का वो फिल करके के उनको सबमिट करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये अपडेट इतना ही था। इसके नीचे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ।
तो यहाँ पर टोटल छः कैटेगरी हैं, इन सब कैटेगरी के लिए आप जो करेक्शन है वो फील कर सकते हैं। जैसे कि minor correction in spelling of the student's name, father's name, guardian's name. जो माइनर मिस्टेक्स है स्पेलिंग्स में उसे आप करेक्ट करने के लिए भेज सकते हैं। चेंज इन फुल नेम, अगर आपका जो फुल नेम है वो अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। चेंज इन फर्स्ट, मिडिल और लास्ट नेम, तो आपका जो नेम है उसका जो फर्स्ट नेम या फिर मिडिल नेम है वो अगर चेंज करना चाहते हैं तो वो भी हो जाएगा। उसके बाद एडिशनल और डिलेशन ऑफ सर नेम, आपका जो सर नेम है उसे भी अगर आप उसे हटाना चाहते हैं तो भी हो जाएगा। उसके बाद change in surname after marriage, अगर आप शादी के बाद अपना जो सर नेम है उसे चेंज करते हैं तो आपका भी ऐसा हालत है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद और एक है चेंज इन एड्रेस, अगर आपका जो एड्रेस है वो गलत है सर्टिफिकेट में तो उसे भी आप चेंज कर सकते हैं। तो इन सभी क्राइटेरिया है, अगर आपके सर्टिफिकेट में इन सभी मिस्टेक्स में कोई भी मिस्टेक है तो आप जो नेम चेंज है या फिर जो एड्रेस चेंज है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए नीचे और भी कुछ रूल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि अगर सर्टिफिकेट में कोई भी मिस्टेक है तो आप अप्लाई कर सकते हैं सर्टिफिकेट जो एरर करेक्शन के लिए। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, आपका जो ग्रेड कार्ड है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट है या फिर जो भी डिग्री सर्टिफिकेट है वो आपको लौटाना पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद ही आपका जो मिस्टेक है उसे इवालुएट किया जाएगा और उसके बाद जो करेक्ट होकर आपका सर्टिफिकेट रिटर्न आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने देखा था, जो छः क्राइटेरिया हमने देखा था उसके हिसाब से आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। जैसे कि आपका अगर माइनर मिस्टेक है स्पेलिंग्स में तो आपको सेल्फ अटेस्टेड क्लास टेन का सर्टिफिकेट चाहिए या फिर आपका आधार कार्ड ये लगेगा। अगर फुल नेम चेंज करना चाहते हैं तो जो आपका फुल नेम है, पूरा नेम अगर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जैसे कि न्यूज़पेपर कटिंग, जहाँ पे आपको प्रूफ देना पड़ेगा कि आप क्यों नेम को चेंज कर रहे हैं। उसके साथ एफिडेविट लगेगा, नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर में आपका एफिडेविट लगेगा क्यों आपने नेम चेंज किया है, वो भी फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट का जो अप्रूवल के साथ। ठीक है, उसके साथ साथ गेजेट नोटिफिकेशन लगेगा। अगर आप चेंज इन फर्स्ट या फिर मिडिल नेम या फिर लास्ट नेम चेंज करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी कुछ सेम तरीके के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जैसे कि न्यूज़पेपर कटिंग्स हो गया, उसके बाद उसका रीजन भी लगेगा और आपको आधार कार्ड भी लगेंगे। फोर्थ पॉइंट में है एडिशन और डिलीशन ऑफ सर नेम। अगर आप अपना जो सर नेम है उसे हटाना चाहते हैं या फिर जोड़ना चाहते हैं तो सेल्फ अटेस्टेड जो क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट है, रिकॉग्नाइज बोर्ड के बोर्ड के थ्रू जो आपको मिला है उसका सेल्फ अटेस्टेड कॉपी लगेगा और आपका आधार कार्ड यहाँ पर लगेगा। उसके बाद change in surname after marriage, marriage के बाद अगर आप सर नेम चेंज करना चाहते हैं तो प्रूफ लगेगा, मैरिज प्रूफ। उसके साथ जो मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लगेगा जो कि एक स्पेसिफिक अथॉरिटी के थ्रू प्रोवाइड किया जा, जाता है। ठीक है, तो उसके साथ साथ आपका आधार कार्ड भी यहाँ पर लगेंगे।
चेंज इन एड्रेस, अगर एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो आधार कार्ड आपको देने होंगे, सबमिट करने होंगे। उसके साथ साथ any other document issued by government और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आपके पास जो भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू आपका जो रेसिडेंट है वो प्रूव कर सके, वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो ये था complete information about the change in name, change in address और जो नया अपडेट आया है इसके बारे में। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये जो वीडियो है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and MyStudyTime YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप कंफ्यूज मत होना, ये जो चेंज इन नेम है, एड्रेस है, ये किसी एग्जाम के रिलेटेड नहीं है, ये आपके सर्टिफिकेट, ग्रेड कार्ड, जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट है उसके रिलेटेड अपडेट है।